हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। अब आप लोग मेरे वीडियोस को अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पर भी देख सकते हैं। इस पर आपको मेरे सभी यूपी टीईटी सीटेट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगे, कोर्सेज मिल जाएंगे। उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूं, तो इसके लिए आपको मुझे फॉलो करना होगा और नीचे दिए लिंक से जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you दोस्तों। आज हम लोग संस्कृत का एक नया प्रैक्टिस सेट डिस्कस करेंगे और इसमें आपको पंद्रह महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। ये आपकी प्रैक्टिस सेट की सीरीज चल रही है जिसका ये पार्ट तीन है। इसके पहले मैं आपके इसके दो पार्ट और ला चुका हूँ। तो दोस्तों आज हम लोग इस नए पार्ट को डिस्कस करेंगे, देखेंगे संस्कृत के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को और इनका व्याख्या सहित एक क्वेश्चन का हल समझते रहेंगे ताकि आप लोगों को आगे कोई भी क्वेश्चन में समस्या ना हो। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें। अब देखते हैं पहले क्वेश्चन से। तो दोस्तों अब सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है, अभिता के योग में विभक्ति प्रयुक्त होती है, षष्ठी, पंचमी, तृतीया या फिर द्वितीया। तो अभिता एक शब्द होता है संस्कृत का, इसके योग में कौन सी विभक्ति प्रयुक्त होती है ये बताना है आपको। और ये क्वेश्चन आपका विभक्ति टॉपिक से लिया गया है। और अभिता का अर्थ क्या होता है? अभिता का अर्थ होता है दोनों ओर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन, द्वितीय विभक्ति। तो अभिता के योग में कौन सी द्वितीय विभक्ति प्रयुक्त होती है? ये एक द्वितीय विभक्ति का सूत्र होता है जिसके अंतर्गत हम लोग जानेंगे कौन कौन से शब्द द्वितीय विभक्ति में आते हैं। तो इसका सूत्र होता है एक, अभिता परिता सर्वता उभयता योगे द्वितीया। अभिता परिता उभयता सर्वता, इन सबके योग में सदैव द्वितीय विभक्ति ही आती है। तो इसका आपका सेकंड नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पर। काव्य प्रकाश पुस्तक के रचयिता हैं आचार्य कुंतक, आचार्य मम्मट, आनंद वर्धनाचार्य या फिर श्रीहर्ष। तो दोस्तों काव्य प्रकाश ही पुस्तक है ये, मैंने आपकी संस्कृत की जब रचनाएं लिखाई थी इसमें पुस्तक लिखाई थी आपकी और बताया था ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में। तो इसका आपका सेकंड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, आचार्य मम्मट के द्वारा रचित है काव्य प्रकाश पुस्तक। याद कर लीजिए आप लोग, इंपॉर्टेंट पुस्तक है। और इसके साथ ही साथ दोस्तों अब अन्य जो रचनाकार लिखे हुए हैं इनकी पुस्तकें भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले आते हैं आचार्य कुंतक। आचार्य कुंतक ने एकमात्र पुस्तक लिखी है जिसका नाम है वक्रोक्ति जीवित। क्या नाम है? वक्रोक्ति जीवित इनकी पुस्तक का नाम है और इन्होंने सिर्फ एक यही पुस्तक लिखी है। इसका दूसरे ये देख लेते हैं आनंद वर्धनाचार्य, इनकी पुस्तक का नाम है ध्वन्यालोक और इन्हें ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तक भी माना जाता है। ध्वन्यालोक इनकी पुस्तक का नाम है। इसके बाद अगली है डी नंबर श्री श्रीहर्ष की पुस्तक, सबसे इंपॉर्टेंट पुस्तक है संस्कृत की और दोस्तों कई बार पूछा भी जा चुका। तो श्रीहर्ष की पुस्तक का नाम है नैषधि चरितम। क्या नाम है? नैषधि चरितम पुस्तक का नाम है। और इसे क्या कहा जाता है? इसे विद्वानों की औषधि के नाम से जाना जाता है। नैषधि चरितम को श्रीहर्ष के द्वारा रचित है। अब बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन पर। गत्यात्मक धातुओं के योग में विभक्ति होती है, तृतीया, पंचमी, सप्तमी या फिर द्वितीया। तो दोस्तों गत्यात्मक धातुएं जो होती हैं यानी कि जो धातुएं गतिशील होती हैं, गतिशील धातुओं के अर्थ में कौन सी विभक्ति लगाई जाती है? ये द्वितीय विभक्ति लगाई जाती है। इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
याद कर लीजिए, ये भी इसका सूत्र होता है, जो गतिशील धातुएं होती हैं उनके योग में सदैव द्वितीय विभक्ति लगाई जाती है। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? पूज्य, पूजनीय, पूजनीय, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों देखिए इनमें से एक शब्द गलत है। अब बी और सी में आप लोगों को कंफ्यूजन लग रहा होगा कि कौन सा सही होगा। तो देखिए ए नंबर ऑप्शन तो बिल्कुल सही है। अब इसका बाद पूजनीय और पूजनीय में देखना है। तो दोस्तों पूज्य प्लस अनियर लगाते हैं तो पूजनीय बन जाता है वो, यानी कि ये वाला बिल्कुल सही है और इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, जो कि अशुद्ध शब्द ढूंढना था आपको। तो सी नंबर ऑप्शन पूजनीय को इस प्रकार से नहीं लिखा जाता है, इस प्रकार से लिखते हैं इसका। अब बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पर। छात्रा उपविशति, ये आपको बताना है कि किस प्रकार का वाक्य है, कर्तवाच्य, कर्मवाच्य या फिर भाववाच्य या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों बताइए इनमें कौन सा वाक्य होगा, कर्तवाच्य होगा, कर्मवाच्य होगा या फिर भाववाच्य होगा। तो देखिए दोस्तों जो भाववाच्य होता है उसमें मुख्यतः आपकी तृतीय विभक्ति होती है, यानी कि भाववाच्य खत्म हो गया। इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं उपविंशति, इसमें कोई आपको कर्म तो दिया नहीं गया, यानी कि कर्मवाच्य भी नहीं हो सकता है, ये भी गलत हो गया। अब सिर्फ आपका कर्तवाच्य बचा हुआ है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसका जो ये कर्ता पर डिपेंड है इसलिए इसे और कर्तवाच्य के अंतर्गत रखा गया है। छात्रा उपविशति यानी कि छात्र से कहा जा रहा है, तो एक कर्तवाच्य यानी कि कर्ता प्रधान। अब बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है किरातार्जुनीयम। लगभग इससे आपके आठ से दस क्वेश्चन निश्चित मिलेंगे इस टॉपिक से और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन से हैं? तो सबसे तो इसका क्वेश्चन है किरातार्जुनीयम में सर्ग हैं उन्नीस, अठारह, सत्रह या फिर सोलह। तो दोस्तों किरातार्जुनीयम में सर्ग पूछे गए हैं और सर्गों की संख्या अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि कई पुस्तकें उनके सर्गों की संख्या पूछ दी जाती है। और वे तो दोस्तों किरातार्जुनीयम में कुल कितने अठारह सर्ग हैं, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, अठारह सर्ग होते हैं। और दोस्तों इससे आप लोगों को एक क्वेश्चन और बनता है, किरातार्जुनीयम किसमें वर्णित है? तो ये सर्गों में विभाजित है, किसमें? सर्गों में विभाजित है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, अठारह सर्ग हैं इसमें कुल। और इसके साथ ही साथ दोस्तों अन्य भी क्वेश्चन इसके देखेंगे आगे। किरा और किरातार्जुनीयम किसके द्वारा रचित रचना है? भारव के द्वारा रचित रचना है। याद कर लीजिए आप लोग एक क्वेश्चन को, जो अन्य क्वेश्चंस बन रहे हैं टॉपिक से उन क्वेश्चंस को भी हम लोग साथ में ही लेकर चल रहे हैं, इसलिए याद करते रहिए। और इससे एक क्वेश्चन और बनता है कि ये, ये किस रस की रचना है, तो ये वीर रस की रचना है। किरातार्जुनीयम जो है ये वीर रस की रचना है और इसमें जिस छंद का प्रयोग किया गया वो वंशस्थ छंद है। याद कर लीजिए आप लोग, एक एक टॉपिक के साथ साथ मैं आपके कई टॉपिक कवर कराने की कोशिश करता रहता हूँ कि कोई भी चीज़ छूट ना जाए, इसलिए ताकि आप लोग बाद में कह सकें कि ये पढ़ाया नहीं था। तो दोस्तों मैं इसीलिए एक एक पॉइंट को, एक एक चीज़ को पढ़ाने की कोशिश करता हूँ। अब बढ़ते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन पर। नाट्याख्यम पंचमम वेदम, यह कथन है भरत मुनि का, अश्वघोष का, श्रीहर्ष का या फिर शूद्रक का। नाट्यकम पंचम वेदम, ये कथन आपको बताना है किसके द्वारा रचित कथन है। तो दोस्तों इसका ए नंबर ऑप्शन देखिए क्या लिखा हुआ, भरत मुनि लिखा हुआ है, यही वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। भरत मुनि के द्वारा लिखा गया और इन पंक्तियों में कहा गया है कि पांचवें वेद का अस्तित्व तो काफ़ी पुराने समय से आ रहा है, तो इसका पंचम वेद से संबंधित है। तो पंचम वेद से संबंधित है, इसके कौन है रचनाकार? ये भरत मुनि है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं एट्थ नंबर क्वेश्चन पर। रुच्यार्था नाम प्रियमाणः सूत्र में विभक्ति प्रयुक्त होती है, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया या फिर चतुर्थी। तो इसमें आपको ये एक सूत्र दे दिया गया है, ये आपको ये बताना कि कौन सी विभक्ति से संबंधित है, कौन सी विभक्ति इसमें बनेगी। तो दोस्तों इसमें कौन सी, इसमें चतुर्थी विभक्ति होगी। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। और इसका अर्थ क्या होता है, रुच्यार रुच्यार्था नाम प्रियमाणः, इसका अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों इसका अर्थ निकलेगा कि जो चीज़ अधिक प्रिय होती है उसमें सदैव चतुर्थी विभक्ति लगाई जाती है, या कह सकते हैं जो चीज़ व्यक्तियों को अधिक प्रसिद्ध होती है, अधिक अच्छी, सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है, तो वहाँ पर हमेशा चतुर्थी विभक्ति लगाई जी लगाई जाएगी। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। रुचि से संबंधित अर्थों के लिए चतुर्थी विभक्ति लगाई जाती है। इसके बाद नाइन नंबर क्वेश्चन है, नित्य नपुंसक लिंगैक वचनांतः समास होता है। तो ये आपको एक सूत्र दे दिया गया और पूछा गया समास कौन सा है। समास के अंग आप लोगों ने अभी पढ़े भी नहीं होंगे और ना ही सूत्र के माध्यम से ना ही सिंपल, तो इनको भी हम लोग जल्दी कवर करेंगे, सीखेंगे। पहले देख लेते हैं ये ये किसके, बहुव्रीहि समास, द्विक समास, द्वंद्व समास या फिर अव्ययीभाव समास। तो दोस्तों इसका आपका डी नंबर ऑप्शन देखिए अव्ययीभाव समास है, ये बिल्कुल सही हो जाएंगे बिल्कुल। तो अव्ययीभाव समास से संबंधित है। अब बढ़ते हैं टेन नंबर क्वेश्चन पर। अब अविद्या मृत्युम तीर्वः विद्याया मृत मनुष्यते, तो इन पंक्तियों में आपको बताना है कि ये किस ग्रंथ से ली गई है। ये जो ऊपर लिखी उक्ति लिखी हुई है किस ग्रंथ से ली गई है पूछा गया आपका। कठोपनिषद से, ईसा ईशावास्योपनिषद से, तैत्तिरीयमारण्यम से या फिर श्रीमद् भगवत गीता से। तो दोस्तों इसमें आपको बताना है ये जो पंक्तियां लिखी हुई ये किससे संबंधित हैं। तो दोस्तों इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ईशावास्योपनिषद से संबंधित है। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ी सी ईशावास्योपनिषद की। ये कहाँ से लिया गया? ये मैंने आपको बताया था यजुर्वेद के दो भाग बताए थे। किसमें बताए थे? अभी जब आपको लौकिक साहित्य का पाठ बताया था उसमें मैंने आपको बताया था। तो कृष्ण यजुर्वेद से जो लिया गया कठोपनिषद लिया गया, ये भी बताया था। और ईशावास्योपनिषद जो है शुक्ल यजुर्वेद से लिया गया। ईशावास्योपनिषद कहाँ से लिया गया? शुक्ल यजुर्वेद में वर्णित है।
और इसके जो रचनाकार हैं वो वेदव्यास जी हैं। तो ये इससे संबंधित, ये जो उक्ति लिखी हुई है इसी से संबंधित है बी नंबर ऑप्शन से, तो ये आपका सही हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर। रामः गच्छति का भाववाच्य होगा। रामः गच्छति एक आपको शब्द दे दिया गया, इसमें आपको भाववाच्य बताना है कौन सा इसका सही होगा। तो दोस्तों भाववाच्य बनाने के लिए सबसे पहले आपको उसके नियम पता होने चाहिए। तो भाववाच्य बनाने का पहला नियम होता है कि भाववाच्य में जब परिवर्तित करते तो कर्म नहीं दिया रहता है, वाक्य में कोई भी कर्म नहीं दिया होगा तभी हम लोग भाववाच्य में चेंज कर पाएंगे। इसका दूसरा रूल जो होता है वो कर्ता को तृतीय व्यक्ति में चेंज करते हैं और इसे प्रथमा व्यक्ति एक वचन में चेंज किया जाता है। क्रिया को, कर्ता को किसमें, तृतीय व्यक्ति में चेंज करते हैं, बस उसमें यते लगा दिया जाता है क्रिया में, उसी प्रकार से चेंज करते हैं उसे। तो देख लेते हैं कौन सा हो सकता है। राम, राम की तृतीय व्यक्ति एक वचन क्या होगा, रामेण होता है। क्या होता है, रामेण होता है। अब इसमें देखिए रामेण वाला यानी ये दोनों तो गलत हो गए, अब बी और डी बचे, तो इसमें रामेण गच्छति है। मैंने आपको क्या बताया कि ये गच्छति नहीं होता, यते लग जाता है। तो डी नंबर ऑप्शन देखिए, रामेण गम्यते, रामेण गम्यते दिया। गच्छ की जो मूल धातु होती है वो क्या होती है, गम धातु होती है, और यते उसमें जब जोड़ेंगे तो गम्यते हो जाएगा। तो क्या है, रामेण गम्यते। डी नंबर ऑप्शन आपका सही हो गया। जो रामः गच्छति का भाववाच्य होगा वो रामेण गम्यते होगा। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और याद कर लीजिए आप लोग, समझ लीजिए, क्योंकि भाववाच्य, कर्मवाच्य और कर्तवाच्य इनसे एक या दो नंबर के क्वेश्चन निश्चित पूछे जाते हैं। ये एक तो आपका इसी प्रकार से सेंटेंस दिया रहता है जिसे चेंज करना होता है। अब बढ़ते हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पर। हितम मनोहारी च दुर्लभम वचः सूक्ति किस ग्रंथ की है? रघुवंशम की, मेघदूतम की, किरातार्जुनीयम की या फिर नीति शतकम की? तो दोस्तों ये किस ग्रंथ से ली गई है आप लोगों को बताना है। तो दोस्तों ये सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, किरातार्जुनीयम से ली गई है। देखिए किरातार्जुनीयम से तीसरा क्वेश्चन आ चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है किरातार्जुनीयम, इसे अच्छे से जरूर पढ़ लीजिए किरातार्जुनीयम को। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को लेकर हम लोग नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे जो संस्कृत का लौकिक साहित्य है उसके अंतर्गत। तो दोस्तों ये हितम मनोहारी च दुर्लभा वचा दुर्लभम वचा, ये जो उक्ति दी हुई है ये किरातार्जुनीयम से। और इसके अलावा दोस्तों एक उक्ति और इससे पूछ दी जाती है, वो है सहसा विदधीत न क्रियम विवेकः। ये उक्ति जो है ये भी इसी से संबंधित है, किरातार्जुनीयम से ये भी पूछ दी जाती है। इन्हीं दोनों में से कोई एक ना एक आ जाती है, तो इन दोनों को अच्छे से तैयार कर लीजिए। अब दोस्तों आप लोगों को एक क्वेश्चन का आंसर देना कमेंट बॉक्स में, आप लोगों को बताना नीति शतकम किसकी रचना है। इसके अलावा ये दोनों तो मैं काफ़ी बार पूछ चुका हूँ, आपको मालूम भी होगा, ये कालिदास के द्वारा रचित रचनाएं हैं, रघुवंशम और मेघदूतम। नीति शतकम किसकी रचना है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना। अपने आंसर जरूर अधिक से अधिक संख्या में देते रहना ताकि मुझे पता चलता रहे आप लोगों को कितना पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है। अब बढ़ते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया है, अव्यय शब्द है। अव्यय शब्द इन चारों में से बताना क्या है, सर्वदा, नदी, अहम या फिर शाह। तो दोस्तों अव्यय शब्द बताना, अव्यय शब्द कौन से होते हैं? जिनमें, जिन पर की पुल, जिस पर लिंग और वचन का कोई प्रभाव नहीं पड़ता उन्हें कहा जाता है। पहली बात, पहला जो नियम होता है। और दूसरी चीज़ इनके देख लीजिए, सर्वदा का अर्थ क्या होता है? सर्वदा का अर्थ होता है हमेशा, और ये कभी भी चेंज नहीं होता है, मतलब ना पुल्लिंग हो ना स्त्रीलिंग हो, किसी में भी चेंज नहीं होता। इसका नदी देखिए स्त्रीलिंग दी हुई है, अहम, अहम जो है ये नदी जो है ये संज्ञा दी हुई, अहम सर्वनाम दिया गया है, अहम का अर्थ होता है मैं। और इसके बाद ये देखिए शाह दिया गया, शाह का अर्थ होता है वह और पुल्लिंग के लिए। और यदि शाह लिखा होता है ऐसा तो यहाँ ये स्त्रीलिंग के लिए होता। तो दोस्तों ये तीनों कट गए आपके, जो एक बचा है ए नंबर ऑप्शन बचा है सर्वदा, यही अव्यय शब्द है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, इसका अर्थ होता है हमेशा। अब बढ़ते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया? अर्थ गौरव के लिए प्रसिद्ध हैं। अर्थ गौरव के लिए कौन से कवि प्रसिद्ध हैं ये आप लोगों को बताना है। तो अर्थ गौरव किससे? भारवि, कालिदास, बाणभट्ट या फिर दंडी। तो दोस्तों अर्थ गौरव के लिए जो कवि प्रसिद्ध है उनका नाम है भारवि कवि नाम है उनका, और इनकी रचना किरातार्जुनीयम है। ये देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन और आपका मिल गया किरातार्जुनीयम से। और अर्थ गौरव याद रखिए, इन्हें अर्थ गौरव के लिए इन्हें इनका नाम आता है, इसी के लिए प्रसिद्ध है अर्थ गौरव के लिए। ये चीज़ याद रखिए, कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है इस पर। इन चीज़ों को अच्छे से अगर आप पढ़ लेंगे तो ये नंबर आपके छोटे-छोटे जो एक एक दो दो नंबर होते हैं इन्हें आसानी से कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं आज के अंतिम क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पर। इसके पहले दोस्तों मैं बता दूं कि लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप लोग मेरी पिछली वीडियोस को देख लें यदि आपने ना देखी हो, और आगे की वीडियोस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है? उपमेय और उपमान में अभेद प्रदर्शित किया जाता है, यानी कि उपमेय उपमान में अभेद कौन प्रदर्शित करता है? उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार या फिर अनुप्रास अलंकार। तो दोस्तों उपमेय और उपमान में अभेद यानी कि जो भेद रहित आरोप प्रदर्शित किया जाता है वो किसमें होता है? तो ये रूपक अलंकार के अंतर्गत होता है। रूपक अलंकार की परिभाषा क्या होती है? उपमेय और उपमान में भेद रहित आरोप प्रदर्शित हो तो वहाँ पर रूपक अलंकार हो जाता है, यानी कि जहाँ एक चीज़ को दूसरी चीज़ का रूप दे दिया जाता है डायरेक्ट, वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। ये दोस्तों आपके पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब देखिएगा आपको कितने क्वेश्चन सही हुए, कितना आपको आता है। यदि आपको कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो अच्छे से पूछ लीजिए, पढ़ लीजिए, क्योंकि अब आपका एग्ज़ाम आने वाला, अच्छे से पढ़ेंगे तो आप लोग आसानी से सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये फिफ्टीन क्वेश्चन हो गए हैं। इसके बाद दोस्तों जल्दी आपको नेक्स्ट पार्ट मिलेगा और लाइव क्लास भी नेक्स्ट से आपको मिलना प्रारंभ हो जाएगी। तो दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें। Thank you दोस्तों।